हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि English के सिलेबस को आप टाइमली कैसे ख़त्म कर सकते हो। जो भी बच्चे 2023 में cbse board examination देंगे और अभी class 10th में है तो उनके लिए ये वाली वीडियो होगी। देखा जाए तो हमारे पास अभी केवल 3 महीने का समय है। दिसंबर के महीने में सभी स्टूडेंट्स के प्री बोर्ड एग्जामिनेशन शुरू हो जाते हैं। Then after 1 month 15 फरवरी से आप लोग की जो मेन बोर्ड एग्जामिनेशन है वो भी शुरू हो जाएगी। तो इन 3 महीनों में हम कैसे English के सिलेबस को कंप्लीट करें, तो यही मैं आप लोग को भी बताने जा रहा हूँ। किन किन मंथ्स में आप लोग को चैप्टर्स वो सारे कंप्लीट हो जाने चाहिए थे। ये cbse के गाइडेंस के अनुसार आप लोग को मैं बता रहा हूँ, जो कि cbse बतलाती है कि इन मंथ्स में ये सारे चैप्टर्स आप लोग की कंप्लीट हो जानी चाहिए। ओके, तो चलिए हम एक एक करके सभी चीज़ों को यहाँ पे समझते हैं। तो बच्चों, जैसे कि आप लोग को पता ही होगा कि English में ना दो हमारी बुक्स चलती हैं, English लैंग्वेज एंड लिटरेचर का अगर हम बात करें तो फर्स्ट वाली जो बुक है वो है फर्स्ट फ्लाइट की। अब इसमें अगर हम प्रोज का बात करें तो सितंबर के महीने तक A Letter to God, Nelson Mandela Long Walk to Freedom, Two Stories about Flying और From the Diary of Anne Frank, ये 4 चैप्टर्स आप लोग के कंप्लीट हो जाने थे, चाहिए थे सितंबर के महीने तक। और देखा जाए तो बहुत सारे स्कूलों में सितंबर के महीने में मिड टर्म एग्जामिनेशंस या फिर हम कहते हैं उसको हाफ ईयरली एग्जामिनेशंस भी होती हैं। तो हाफ ईयरली एग्जामिनेशंस में आपके ये सभी चैप्टर्स कंप्लीट हो जाने चाहिए। अ, कोशिश करना है आप लोग कि 10 सितंबर से 15 सितंबर तक ये सारे चैप्टर्स आप लोग के कंप्लीट हो जाए। ओके, अगर ये सारे चैप्टर आपके 10 सितंबर तक या 15 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएंगे तो स्कूल में आपकी अगर कोई भी एग्जामिनेशंस भी होती है हाफ ईयरली या फिर मिड टर्म एग्जामिनेशंस या फिर मॉक टेस्ट वगैरह, तो ये आप वहाँ पे कवर कर सकते हो। तो कोशिश करना है कि आप लोग सितंबर तक ये सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर लो। Then आगे अगर हम अक्टूबर का बात करें तो अक्टूबर में हमें, अ, Glimpses of India, Mijbil the otter और Madam Rides the Bus, ये 3 चैप्टर अक्टूबर का पोर्शन है। तो जैसे ही हमें सितंबर में हमारी जो एग्जामिनेशन है वो ख़त्म हो जाएगी तो हम अक्टूबर के लिए अपनी प्रिपरेशंस को शुरू कर देंगे। और 31 अक्टूबर तक कोशिश करना है कि ये सारे यहाँ पे जो 3 चैप्टर्स हैं इसको आप कंप्लीट कर दो। नेक्स्ट अगर हम नवंबर का बात करें तो अब हमारे पास ज़्यादा चैप्टर बचे नहीं हैं, केवल 2 चैप्टर बच गए हैं, The Sermon at Benares and The Proposal, जो कि एक थोड़ा सा लंबा स्टोरी है बट इंटरेस्टिंग स्टोरी है, पढ़ोगे तो आपको मज़ा भी आएगा। हमने वीडियोस भी इनफैक्ट इन सब का बनाया हुआ है, देखना होगा, डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हो। पूरे चैप्टर्स का हमने वीडियोज़ बनाया हुआ है। इस तरह से जो हमारी फर्स्ट फ्लाइट की जो भी बुक है वो हमारी प्रोज, अ, सेक्शन से हमारी ख़त्म हो जाएगी। आ, इसमें देखो डिलीटेड पोर्शन में भी कुछ यहाँ पे आपको मैं सिलेबस भी यहाँ पे साथ ही साथ बता दे रहा हूँ कि जो 100 ड्रेसेस पार्ट 1 है या पार्ट 2 है तो वो हमें नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये डिलीटेड सिलेबस में हमारे हैं, ये सिलेबस में है ही नहीं। तो अगर हम पोएम्स का बात करें जो कि आप लोग को सितंबर के महीने तक आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए थी, तो वो ये है, अ, Dust of Snow, Fire and Ice, A Tiger in the Zoo, How to Tell Wild Animals. तो यहाँ पे हो गया सितंबर के महीने में, यहाँ तक आपको कंप्लीट कर लेना है। Then अक्टूबर में आपको the ball poem, Amanda और the trees, ये अक्टूबर का महीने का पोर्शन है। और Fog, the Tales of Custard the Dragon और फॉर एनी ग्रेगोरी, ये नवंबर के महीने का पोर्शन है। अगर डिलीटेड पोर्शन का बात करें तो एनिमल्स आप लोग को नहीं पढ़ना था, ठीक है।
अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट बुक में जो कि है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट। तो सितंबर के महीने तक ये जो आप लोग को यहाँ पे चार चैप्टर्स दिख रहे हैं, a triumph of surgery, the thief's story, the midnight visitor और एक क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट, तो ये सितंबर के पोर्शंस थे, इनको आप लोग कंप्लीट कर लें, और नहीं हुआ है तो कंप्लीट हो गया है तो बहुत ही अच्छी बात है। आगे हम लोग ग्रामर के भी पोर्शंस को देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो जितने भी स्टोरी है ना, बहुत मज़ेदार स्टोरी है, अच्छा लगेगा आपको समझने में भी, खास करके ये जो यहाँ पे तीन स्टोरी है ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके बाद अगर हम अक्टूबर के पोर्शन का बात करें तो अक्टूबर का पोर्शन में यहाँ पे ये तीन चैप्टर दिए गए हैं, footprints without feet, the making of a scientist और द नेकलेस, ये अक्टूबर का पोर्शन है। और नवंबर का जो पोर्शन है वो भोली और the book that saved the earth, तो ये दो चैप्टर नवंबर के हैं। लास्ट वाले मंथ में आप लोग को ज़्यादा हेडेक नहीं रखना है, लास्ट वाले मंथ में बहुत हमारे लिए कम कम चैप्टर्स बचे होने चाहिए पढ़ने के लिए, ताकि रिवीजन के लिए हमारे पास समय मिल सके। सो इस वजह से यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो है शुरू में सितंबर और अक्टूबर में ज़्यादा आप लोग को देखने को मिल रहे होंगे चैप्टर्स, देन नवंबर के महीने में कम कम चैप्टर्स हैं। तो इसको आप जितना जल्दी जल्दी हो सके नवंबर, नवंबर से पहले अक्टूबर तक सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर ले, जो भी मैंने यहाँ पे अभी आप लोग को अक्टूबर का पोर्शन बताया हुआ है। और डिलीटेड पोर्शन का बात करें तो द हैक ड्राइवर आपको पढ़ना नहीं है। इसके बाद अगर हम ग्रामर के सिलेबस का बात करें तो देखो यहाँ पे ये सारे आपके सिलेबस है, tenses, modals, reported speech, commands and request statements, question determiners, ये सब सारे आपके ग्रामर्स के पोर्शन है, ठीक है। तो ग्रामर का जो सिलेबस होगा वो आप ऑलरेडी इससे पहले जो इससे प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा हुआ है तो देखा जाए तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे यूज़ होगी। सो इस वजह से इसमें मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि सितंबर के महीने तक आप लोग ये कंप्लीट कर लेना, अक्टूबर के महीने तक ये कर लेना, ये आप ऑलरेडी पढ़ के आए हो, ठीक है। तो टेंस आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, मॉडल्स आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, रिपोर्टेड स्पीच स्पीच भी पढ़ा हुआ है, डिटरमाइनर्स पढ़ा हुआ है। इन सबको क्या करना है, एक एक करके बस रिवीजन करते जाना है। रिवीजन हर मंथ में आपका चाहे सितंबर हो, अक्टूबर हो, नवंबर हो, अच्छे से उन रूल्स को आप लोग समझ के रखो। इसके बाद जैसे दिसंबर का महीना आता है तो वहाँ पे हमारी एग्जामिनेशन फिर शुरू हो जाएंगी। और अगर आपको ग्रामर्स के रूल्स समझने होंगे, किन्हीं बच्चों को प्रॉब्लम होता होगा तो कमेंट जरूर करें, आगे हम ग्रामर्स के भी रूल्स को आपको समझाएंगे। और हाँ, इसमें भी आप लोग कमेंट्स करें कि किन बच्चों के जो पोर्शंस है जो भी अभी मैंने आप लोग को बताए हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में बच्चों मैं आप लोग को सोशल साइंस में भी बता दूंगा कि टाइमली आप लोगों को किस तरह से सिलेबस कंप्लीट करनी है, चाहे वो हिस्ट्री का हो, इकोनॉमिक्स का हो या फिर ज्योग्राफी का हो या सिविक्स का। इन सभी सब्जेक्ट्स को में जो भी हमारे चैप्टर्स हैं तो कौन-कौन से चैप्टर्स हमें कौन-कौन से मंथ में पढ़ने हैं अकॉर्डिंग टू cbse, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you, bye bye.